अस्सलाम अलेकुम दोस्तों आज हम आपको दूर सोड़ा पिने के फायदे बताएंगे दूर सोड़े के देशमार फायदे हैं ये एक ऐसा मश्रूप है जो बच्चे हो या बड़े सब पसंद करते हैं दूर सोड़ा पीने से ठंड़क तासगी रहात पहुचाता है डिप्रेशन, स्ट्रेस और ज्यादा सोजने की बेमारी में मब्तला अफराद, दिगर मुख्तलिफ अनरजी, डिंक छोड़कर दूर सोड़े को पीएं क्यूंकि इसमें ऐसा रिलेक्स्टन पाया जाता है जिसकी वज़ा से असाबी खुलियों और दिमाग के रेशों को सकून मिलता है, पेट के छोटे बाड़े मसाइल की वज़ा से निलाम हाजमा मुस्ताकल मिन्यादों पर रहने लगें, तो खताना ख़त तक हमारी सहत के लिए मुख्त साबित हो सकते हैं, सोड़ा आपको इन मसलों से बचने में मदद करेगा, और आपके हाजमे को बहतर बनाएग सीने और मेदे में जलन का एसास होने के मामले में दू-सोड़ा बढ़ती हूँ तदावियत को किसी हद तक खत कम करता है, ये दिल की ताल के खिलाप वर्रिश करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, ये आर्टेरियल हाइड ब्रेड प्रेशर के लिए मुख्सल है, क्योंकि ये जिसम से इजाफियल को अच्छी तरह हटाता है, दोस्तों आईए अब आब आपको दू-सोड़ा पीने के नुक्सानात के बारे में बताते हैं, कुछ मामलात में दूद के साथ सोड़ा इस्तेमाल करना ममनू है, पीने का ये मजमुआ हमेशा फायदामन नहीं होता, इस एक नेमत है, लेकिन जब हम इसमें कार्बोनेरिड केमिकल शामिल करते हैं, जिसमें सौफ ड्रिंक के नाम से जानते हैं, और इसे दूद में डाल कर दूद सोड़ा का नाम देते हैं, इस कार्बोनेरिड ड्रिंक में पासफोरस मजूद है, और इसमें मीठा मौजूद है, तो इसे क्रोस है, यह वो मीठा है जो आपके जिसम में कभी हजम नहीं होता, बलके यह आपके बदन में रहेगा, दूस सोड़े का मिक्सर आपके जिसम के चलने वाले सिस्टम को कमजोर कर देता है, दूस सोड़े जिसम के अंदर चलने वाले तराम आरगन्स को बिमार कर देत हैं दूर सोड़े वाले केमिकल्स आपके मौथ केविटी में बीमारी पैदा करते हैं यह आपके दातों के लिए नहायत फतनाक साबित हो सकते हैं दूर सोड़े का इस्तेमाल हमारी खुराक की नाल को जखमी करता है यह हमारे मेदे में पैप्टिक एसिड पहुचाता है जो के अलसर का सबग बनता है हमारे जिसम में मौझूद एंडोकराइन को डेस्टरप करता है जो हर्मुज बनाने का काम करते हैं यह ग्लेंस पर असर अंदाज होता है जो हमारी जिसम को नुक्सान पहुचाता है दूर सोडा इंसानी जिसम में छोड़ी और बड़ी अंतरियों को लाइल्स का सबब बनता है दूर सोडा हमारी जिसम के मुक्तलिफ पॉइंस पर बुरी तरह से असर अंदाज होता है जिसम की हड उसे जिसम को हलाक करना दूसोडा पीना इनसानी जिसम के लिए मुझर्व सेहत है रम्दान रमारक में लोग सहरी आफ़त्री में दूसोड़ का इतम Means करते हैं जो हमारी हड़ियों को कमज़ो और खोकला बनाता है अफ़ सोड़ा के इसामाल कसरशसे किया जाता है जो इनते है नुक्सान दे है इसके बरक्स सम्सटेजं को अगर खाले दूद को इस्तामाल किया जाए तो वह हमारी हड़्यूँ को नुक्सान नहीं बलके पायदा पहुचा अगे जबके दूद सोड़ा का इस्तेमाल इस्टीवियो रोसिस बिमारी में मुझतला कर सकता है। दूद में सोड़ा मिला जाए तो ये दूद की तमाम खुसुसियात को अपने अंदर जजब कर लेता है। और दूद में कार्बोनेटिड ड्रिंक का मिलाना दूद के तमाम फादामन एजज़ा को खतानाग एज़ा में तब्दिल कर देता है। और इनसानी जिसन को इनकर बिमारियों में तब्दिल करने में मौबिन साबित होता है। बहुत से लोग दू सोडा ये समझ कर पीते हैं कि ठंदा और अंदर की गर्मी या भरास को खतम करता है। ये बहुत ताकतवार चीज़ है जबकर ये वक्ती तोर पर सीने को तस्कीन पहुचाता है। सोडा जिसमें चार चीज़ें बेजा पाई जाती हैं जैसा के कैफेन, कार्बोनेक, एसेड, फास्पेड और शुगर की मगदार बहुत ज्यादा पाई जाती है। अब ये चारों चीज़ें हमारी जिसम के लिए बहुत नुक्सान दे हैं, खासतर पर हमारे गुर्दों के लिए बहुत बड़ा खत्रा है। दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आए, तो हमारे चैनल को लाइक, शेर और सब्सक्राइब दूर की जाएगा। अगले वीडियो तक के लिए, अल्ला हाफिस।